बच्चों कच्छा 10 के एंसी आटी गड़ी कुस्चन नमबर आज होगा टैन इक्सरसाई 12.3 क्लास को एंट तक देखिएगा बीच में छोड़के नहीं जाईएगा जो बच्चे जुड़े हैं मैं सबका कमेंट देख पा रहा हूं बस थोड़ा इंतजार करिए मैं सभी का ना इसमें क्या करने को बोल रहा है कि इसका छेत्रफल दिया बाबु एरिया दिया गया आपको 17320.5 मीट सेंटीमिटर का स्कॉयर इस तिरबुच के परतेक सीर्स को केंद्रमान करके तिरबुच की भुजा के आधे के बराबर की त्रिज्या लेकर के बृत खींचा गया है जो राजन कुमार जुड़े हैं एच रिसू जुड़े हुए है तो इन सबका कमेंट आ रहा है अगर आप भी हमारे साथ रोज जुड़ेंगे राजन कुमार भी जुड़ेंगे बोलेंगे चलो अब पहले यह फिगर हम बनाएंगे खुद से उसके बाद फिर इसमें आपको समझाएंगे बिना बनाए समझ में नहीं आएगा चलिए बना लेता हूं इदर साइड में देखें यहां पर एक चीज समझना है अगर आप इसे गोला परकार पट्री से नाप करके बनाओगे तो बहतरीन बनेगा एक ट्राइंगल बनाना है यहां से रख करके आधाया त्रिज्जा लेना है ऐसे घुमा देना ठीक है यह थोड़ा फजादा हो गया एक लिए बलर करना पड़ा समझ रहे हो तो यह इस तरह का फिगर है इसमें मान लिजिए कि ABC हमने क्या क्या नामकरण कर दिया तो बेटा हमें जो एरिया निकालना वो इसका निकालना जहां पर यह डाटेट चिन्हा आप ध्यान से देख लो जहां पर मैं डाट डाट कर रहा हूं आपको इसी इतने जगा का क्या करना है एरिया फाइंड करना है ठीक है जहां पर डाट डाट बिंदी रखाओ इतने का ही बस तो समझो थोड़ा सा थोड़ा सा समझो क्या करना है इसका में एरिया करना है चुकि एक संभाहुतिरभूज है यहां पर आप हल लिख लो तो आपको कुछ सम सेत्रफल बराबर 17,320.5 सेंटिमीटर ना 17,320.5 सेंटिमीटर का स्कॉयर देखो यह एरिया आपको अल्रेडी दिया है सरकल जो दिया है इसका त्रिज्य वगरा कुछ मालूम नहीं है तिरबुच की भुजा भी नहीं मालूम है तो यहां पर हम मान लेंगे इओ लेट्स रेडियस आपद सरकल लिखोल आरसेंटिमीटर हिंदी मी लिखेंगे माना ब्रिदी की तिरिज्या पर अबर आरसेंटिमीटर ठीक है लिख लिए आगे लिखो माना तिरभुच की भुजा बराबर ए सेंटिमीटर यानि हमने क्या किया इसको r मान लिया और इस पूरी पूरी भुजा को ए मान लिया और अगर एक ए है तो तीनो ए है क्योंकि ये संभाहु तिर्भुजा इसे बाहर से कहीं से लिख दें कहीं से भी लिख लो कैसे भी आप समझ सको बस ठीक है तो तीनो भुजाएं क्या है ए ए सेंटिमेटर है चुकि संभाहु तिर्भुजा तीनो भुजाएं बरा यह क्या होता बाबू आपका यह इसका फर्मूला होता है यह आपको पता है न क्योंकि हमें इसका छेद्रफल दिया है कितना दिया है लिख लो 17 जितना दिया है फटाफट उतारो यहां पर 17 20.5 यह आपका दिया है 17320 दिया है यहां पर थोड़ा समझ के लिखना यह कभी गलत ना होने पाए यह हमें दिया है वहां पर देखो और यह रूट 3 अपान यह 4 इंटू A देखो रेडियस हमें पता नहीं बाबू अभी ठीक है कि मालूम है कहीं से रेडियस नहीं मालूम है ना तो रेडियस हम क्या करेंगे इसको ऐसे लिख देंगे यहां से एक मान निकालेंगे अब एक चीछ समझना है यह 17320.5 अगर आप किताब में देखो कुष्चन में दिया था ना यहां पर एक अंक पर दसामलों लगा है बिट्टा यहां पर पांच अंक पर दसामलों हाल करोगे तो अप उपर से अगर दसामलों हटा दो आपको पता नीचे एक दस बढ़ जाएगा है वैसे यहां भी करेंगे आगर हम ऊपर जामलों लो थेप पर पांच अंक पर दसमलो था तो एक के बाद पांच जीरो नीचे आ जाएगा यह आपको याद रखना है साथ में एक आई स्कॉयर इसको गुड़ा में ऐसे करके लिख दीजिए यह हमेशा अंस में ही होता इसकॉयर हर में नहीं है पिरच्छा गुड़ा करोगे क्रास मल्ट मिल्टिपल यह वाला तो एक इस्कॉयर याद रखना उपर में इसमें इसका अंप पूरा ने करके सब यह गुड़ा हो जायाँगा तो एक लाइन में महली लिक देता हूं ठीक है इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना चलो इंटु फोर इंटु वन लाख पांच जीरो नीचे यह आपका चला जाएगा दूसरा वाला पोर्शन सतरा तीन सो बीस पांच गुड़े यह आपका दस देखो भया यहां पे आपको एक चीज समझना है अगर उपर देखो तो आपको काफी कुछ इसमें इक्वल लग रहा है यह लग रहा है कि नहीं बोलो झाट अब देखो यह आप इसको पूरा कशिएल कर सकते हो बराबर है न एक चीज़ और कर सकते हो पूंका है • एक जीरो से एक जीरो आप यहां काट सकते हो तो बैट्टा भाबु भी यह द ठीक है और चार का वर्गमूल तुम निकाल लेते हो दो होता है और दफ हजार का वर्गमूल में सो गुड़े सो कर दें तो सो का एक जोड़ा बन जाएगा एक सो बाहर निकल जाएगा यानि हम कह सकते हैं कि जो तिर्भूज की भूजा ए है वो 200 सेंटीमीटर है दो सेंटीमीटर है डू वाबु भाया अगर आपको तीर्भूज की भूजा मिल गई तो आप क्या करोगे क्या करोगे आप है पूरे पूरे तिर्भूज का छेत्रफल निकाल लोगे सही सही का और छेत्रफल निकालना था क्या निकालना था हम 玩ब चाहांगी भाग का चьеत्र बहुत जल्दी कर यह जो कमेंट कर रहे हैं वो परिशान ना रहे हैं बच्चे सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो तो यह जो मैंने आपको बताया वो मैंने लिख दिया ठीक है छायंकित भाग का छेतरफल बराबर संभाहुत रुबूज का छेतरफल माइनस थ्री इंटू थ्र क्या थीन त्रीजेखंड बन रहे ना तो तीनों त्रीजेखंड का छेतरफल से घटा दोगे तो संभाहुत रुबूज का छेतरफल हम इधर साइट बढ़ा के लिखेंगे क्योंकि इधर हल करनी की जगा नहीं है तो देखो बाबू यहां पर दिया है इसका छेतरफल दिया त्रीजेखंड का छेतरफल मैंने आपको बताया अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ा है जहां आपको लगुचाप और दीर्ग चाप माइनर और मेजर चाप पढ़ाया था आर्क पढ़ाया था वहां पर हीटा पांद त्रीजेख्टी इंटू क्या होता है अब यहां पर समझो मैं इसको इधर लाके हल करूंगा चुकी इधर साइड में जगा है उधर जगा कम पड़ जाएगी तो मैं इधर ले आऊंगा इसमें कुछ कहने की बात नहीं है तो आप थीटा कमान क्या रखोगे बटा बाबू 60 रखोगे यह आपका 360 गुड़े पाई पाई कमान आपको दसामलों में दिया था न तो आप पाई कमान दसामलों वाला ही रख दो इंटू आर देखो पूरा पूरा भुजा 200 cm आई है तिरभूज की अभी अभी निकाला था झाला था ना 200 आई है तो जो एक ब्रित है वो आधा आधा ही तो ले रहे ना यानि 100 सेंटिमीटर इसकी रेटियस कितना हो जाएगी 100 सेंटिमिटर हो जाएगी कि नहीं क्योंकि पूरा पूरा तिर्भुच की बुजा 200 है और यह जो बृत बन रहा है आधे बुजा में ही एक बन रहा है कि आर कमान कितना हो । थो यह कट गया च यह ठाक चटिस यह कट जायेगा दो त्याही 6 कि टीने कम थीन है इन अंडिया यह क्टिया थीक है तो तो एक कम दो दो त्याही 9304 यह । से तिन कर दोगे उपर साइड में अगर आप देखो तो 157 है और बगल में चाठ्थी जीरो है क्यों भाई यह तो है ना बाबू अब देखो यह 17320.5 जो भी है माइनस यह आपका हो जाएगा 157 और आप लगाओगे चाठ्थी सुनना करा देखो दो अंक पर does ribs लुवागाय बाबू कितना ब लगाए दो आप इसमें दो आंक पर दसम्लो लगा दोगे तो कितना बन जायेगा डेखो समझो सुनो इसमें थोड़ा समझना है यहां पर दो अंक पर दसमलो था यह 202 20 हमने सबका गुड़ा कर लिया तो यहां फिर दो अंक पर पीछे से दसमलो लग जाएगा ठीक है के अब इनको घटाल हो गए इसमें से घटाना आप सबको आता है 1620.50 सबको बड़ी बात तो है नहीं अगर नहीं आ तो इसको लिख लो ऐसे 17320.5 पॉइंट के नीचे पॉइंट लगा दो इधर फाइड में 00 है जो भी दो इधर दो जीरो हो गया साथ पांच और एक गटा लो इस तरह से आपका यह कोईश्ण नंबर कंपलीट हो गया अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप बताइए इसमें अभी छे कुश्ण और हैं बच्चों आप क्लास को जादा फे जादा सेर करिए भारी से भारी मात्रा में बच् एक दिन में एक परस्नावली वाली कंपलीट हल करके देंगे लेकिन आप सेर कुप करिए तो आप एक दिन में अगर एक पढ़ रहे हो ना बहुत अच्छा है जल्दी-जल्दी खतम हो जाएगा आप सीखते भी जाओगे अगर आप इस टेंसन में रहो कि ऐसा ऐसा कोईश् नेका एक करवारा हूं रोज तो मिलते हैं फिर अगली कलास में बहुत बहुत थैंक्यू क्लास को सेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं बूलना यूटुब पर पीवियर स्टडी 3.0 चैनल सब्सक्राइब करें हमें फेस्बूक पर फालो करना ना भूलें नाम है हर जगा एक ही नाम PBRS टडी अगर आप सारी कलास की लिंक पाना चाहते हैं सूचना पाना चाहते हैं तो तेली ग्राम पे PBRS टडडी ज्वाइन करना कता ही न भूलें डिस्क्रेप्शन में लिंक दे गई होँगी चेक कर लिजिए थैंक्यू